BSc part third physical chemistry unit one की एड्जॉर्प्शन का अंतिम lecture है lecture है और इस lecture में आपने अभी तक फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी और लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी का समीकरण नंबर चार जो पर दिया गया है, यहाँ तक का व्युत्पन्न हम ले चुके हैं। इसका कुछ मॉडिफिकेशन है जो हम नीचे प्रदर्शित कर रहे हैं। गैसों के अणुगतिक सिद्धांत के अनुसार इकाई क्षेत्रफल पर स्थित स्थिर ताप व दाब की परिस्थितियों में साम्य पर यदि x ग्राम गैस m ग्राम ठोस पर अधिशोषित होती है तो इकाई क्षेत्रफल पर गैस के अधिशोषण की मात्रा x बटा m अधिशोषित क्षेत्रफल थीटा के समानुपाती होती है। यह संबंध हम पहले भी ले चुके हैं फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी में, लेकिन वहाँ पर अधिशोषण की मात्रा x बटा m दाब पर निर्भर करती थी, लेकिन यहाँ पर यह निर्भर कर रही है अधिशोषित क्षेत्रफल थीटा के, थीटा पर निर्भर कर रही है। जहाँ पर एम एक्स बटा एम समानुपाती हो जाएगा थीटा थीटा यहाँ पर इकाई क्षेत्रफल स्थिर ताप व स्थिर दाब की परिस्थितियों में गैस द्वारा अधिशोषित क्षेत्रफल है। ठीक है, इसको बराबर के चिन्ह में प्रदर्शित करें तो समानुपातिक स्थिरांक के टू लिखा जाता है। समीकरण नंबर है पाँच, जहाँ दिया गया के थ्री स्थिरांक को दर्शाता है, समानुपातिक स्थिरांक को दर्शाता है। समीकरण चार से थीटा का मान समीकरण पाँच में रखने पर, चार का मान हम पहले ही ज्ञात कर चुके हैं और इससे हम मान समीकरण पाँच में रख दें तो हमें प्राप्त होता है x बटा एम बराबर K three alpha P upon one plus alpha P. केवल एक नया स्थिरांक के थ्री लिखा गया है, बाकी परिस्थितियाँ यथास्थिति यथानुसार है। यदि के थ्री अल्फा को हम नया स्थिरांक बीटा के रूप में प्रदर्शित कर दें तो समीकरण को हम निम्न रूप में परिवर्तित कर सकते हैं और यह समीकरण हो जाएगा x बटा एम बराबर beta P upon one plus alpha P, जहाँ पर अल्फा और बीटा स्थिरांक है। समीकरण छः लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी कहलाता है, जिसमें अल्फा व बीटा स्थिरांक या निश्चित स्थिरांक व पी साम्य दाब तथा x बटा एम अधिशोषण की मात्रा को दर्शाता है, जहाँ पर x अधिशोष्य की मात्रा और m अधिशोषक की मात्रा को दर्शाता है।
लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी का प्रायोगिक सत्यापन। ऊपर जो संबंध हमने व्युत्पन्न किया है, इसका प्रायोगिक सत्यापन हम दो प्रकार से करते हैं, जिसमें पहला तरीका है समीकरण छः या लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी सूत्र में P का भाग दे दिया जाए तो x बटा m अपॉन हो जाएगा P बराबर ये P है, ध्यान रखना, बराबर beta upon one plus alpha P। समीकरण का व्युत्क्रम ले लिया जाए तो P upon x बटा m बराबर one upon beta plus alpha P upon beta. समीकरण नंबर है सात। यह समीकरण नंबर सात y बराबर c plus M x प्रकृति की सीधी रेखा समीकरण है, जिसका प्रायोगिक सत्यापन किया जा सकता है। यहाँ पर हम समीकरण सात से y अक्ष पर p upon x बटा m का मान रखते हैं तथा x अक्ष पर हम साम्य दाब P को लेते हैं तो एक सीधी रेखा प्राप्त होती है। उस रेखा का ढाल समीकरण सात के अनुसार अल्फा बटा बी, अल्फा बटा बीटा के बराबर है, जहाँ पर हम अल्फा बटा बीटा को सरल करें या अल्फा का मान रखें और बीटा का मान रख दें तो हमारे पास में सरल करने पर प्राप्त होता है वन अपॉन के थ्री। यह जो ग्राफ प्रदर्शित किया गया है, यह माइका पर नाइट्रोजन के अधिशोषण को प्रदर्शित किया जा रहा है। सेम इसी तरीके से हमने माइका पर नाइट्रोजन के अधिशोषण को फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी में भी प्रायोगिक रूप से सिद्ध किया था और यहाँ पर हम लैंगम्यूर द्वारा भी इसको प्रायोगिक रूप से सिद्ध करते हैं। यहाँ पर इस ग्राफ का अंतःखंड या वाई अक्ष पर ओरिजिन पॉइंट और एक्स्ट्रा प्लॉट करने पर सीधी रेखा जहाँ कट रही है, इन दोनों के मध्य के अंतराल को अंतःखंड कहते हैं, जो सूत्र के अनुसार वन अपॉन बीटा के बराबर है। और यहाँ पर इसका मान रख दिया जाए तो अंतःखंड K two upon K three into K one के बराबर प्राप्त होता है। उपयुक्त ग्राफ में सीधी रेखा प्राप्त होती है, अतः लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी सही है, साथ ही दाब की उच्च परास तक ये सीधी रेखा दर्शाता है। वापस रिकॉल करें, फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी में उच्च दाब पर जो ग्राफ हमने आलेखित किया था वो एक्स अक्ष के समानांतर हो जाता है, जबकि कुछ समय तक या कुछ दाब तक ये सीधी रेखा दर्शाता है। लेकिन लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी में यह निम्न से लेके उच्च दाब पर एक सीधी रेखा प्रदर्शित करता है, अर्थात दाब की लंबी परास तक लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी प्रभावी है और अधिशोषण की सही व्याख्या करता है। वापस ध्यान देना, दोनों में समानता ये है कि लैंगम्यूर फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी एकल परतीय अधिशोषण अर्थात ठोस की सतह पर एकल परतीय गैसीय अधिशोषण की व्याख्या करता है।
इसका द्वितीय तरीके से भी प्रायोगिक सत्यापन किया जा सकता है, जिसमें नंबर दो लगाकर हम प्रदर्शित कर रहे हैं। लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी समीकरण छः का व्युत्क्रम लेने पर समीकरण छः यहाँ पर दिया गया ये वाला समीकरण है, एक्स अपॉन एम सबसे नीचे दे रखा है, एक्स अपॉन एम बराबर beta P upon one plus alpha P. इसका व्युत्क्रम ले लिया जाए तो ये प्राप्त होता है वन अपॉन एक्स पी बराबर one upon beta P plus alpha P. यह समीकरण नंबर आठ y बराबर एम एक्स प्लस सी प्रकार की एक सीधी रेखा समीकरण है, जिसका हम ग्राफीय निरूपण द्वारा प्रायोगिक सत्यापन भी कर सकते हैं। पहले वाले प्रायोगिक सत्यापन में हमने P का भाग दे करके व्युत्क्रम लिया था, जबकि यहाँ हम भाग नहीं दे रहे हैं, सीधा व्युत्क्रम लेकर के ग्राफीय निरूपण करते हैं। इसके अनुसार y अक्ष पर वन अपॉन एक्स बटा एम प्राप्त होता है और p अक्ष पर वन अपॉन पी लिया जाता है, तो एक सीधी रेखा प्राप्त होती है जो कि x के मान की वृद्धि के साथ बढ़ती है और इसका ढाल वन अपॉन बीटा और अंतःखंड अल्फा अपॉन पी के बराबर है, अल्फा अपॉन बीटा के बराबर। ये ध्यान रखना, अल्फा अपॉन बीटा सी की जगह है तो अंतःखंड अल्फा बटा बीटा है लिखा गया है, जबकि स्लोप वन अपॉन बीटा लिखा गया। इस प्रायोगिक सत्यापन द्वारा भी ठोस पर गैसीय अधिशोषण की व्याख्या की जा सकती है और माइका पर नाइट्रोजन के अधिशोषण या किसी अन्य गैस का ठोस पर अधिशोषण है उसकी व्याख्या कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट ले रहे हैं, वही लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी से संबंधित है और इसकी सफलताएँ और कुछ सीमाएँ। पहले ले रहे हैं फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी की सफलताएँ। यह समतापी दाब की लंबी परास तक गैसीय अधिशोषण की व्याख्या करता है, नंबर एक, जबकि फ्रेंडलिक में ये उच्च दाब पर फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी प्रभावी नहीं होता। दूसरा है, फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी की तुलना में अधिक सही है, यह प्रायोगिक मानों का सही निर्धारण करता है, अर्थात यह फ्रेंडलैंगम्यूर अधिशोषण समतापी की सफलता है कि यह प्रायोगिक मानों का सही निर्धारण भी करता है और सैद्धांतिक मानों के साथ संबंध समानता या नज़दीकता दर्शाता है। यह समतापी रासायनिक अधिशोषण की पूर्ण व्याख्या करता है। चूँकि ये एकल परतीय अधिशोषण है और रासायनिक अधिशोषण एकल परतीय अधिशोषण होता है, अतः लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी रासायनिक अधिशोषण की भी पूर्ण व्याख्या करता है। अब इसकी कमियाँ हैं, जिसमें नंबर एक है, गैसीय अधिशोषण ताप के साथ घटता है, जिसकी व्याख्या इस समतापी से संभव नहीं। अर्थात गैस का अधिशोषण ताप बढ़ाया जाए तो उसके साथ में गैसीय अधिशोषण की दर घटती है, उसकी व्याख्या करने में यह समतापी सफल नहीं होता।
नंबर दो, इसकी सीमा या कमियाँ हैं। यह केवल एकल परती अधिशोषण की व्याख्या करता है, बहुपरती अधिशोषण की व्याख्या नहीं करता है। तीसरी कमी है, यह समतापी रासायनिक अधिशोषण समतापी में समर्थ है, या ये समतापी रासायनिक अधिशोषण समझाने में समर्थ है, लेकिन भौतिक अधिशोषण की व्याख्या स्पष्ट रूप से नहीं करता, क्योंकि भौतिक अधिशोषण बहुपरती होता है और रासायनिक अधिशोषण एकल परती होता है। ठोस पर गैसीय अधिशोषण के कुछ कुल पाँच ग्राफों की ये पूर्ण व्याख्या नहीं कर पाता है। तो ठोस पर गैस के अधिशोषण के पाँच वक्र बनते हैं, लेकिन सभी वक्रों की ये व्याख्या करने में सक्षम नहीं है। अर्थात इसकी चार तो कमियाँ हैं और तीन इसकी सफलताएँ या महत्व या इसके उपयोग के लिए महत्वपूर्ण बिंदु हैं। और उसके बाद हम लैंगम्यूर और फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी की तुलना करते हैं। ये महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम में पूछने लायक है। फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी की लैंगम्यूर समतापी द्वारा व्याख्या, अर्थात फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी भी लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी ही है और इन दोनों को एक दूसरे के पूरक के रूप में माना जाता है। इसके तीन बिंदु हैं जिसमें हम नंबर एक लेके चल रहे हैं। अति निम्न दाब पर P का मान इकाई से अति अल्प होने के कारण लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी समीकरण छः में अल्फा पी का मान बहुत कम हो जाएगा। अर्थात अति निम्न दाब पर अल्फा पी का मान इकाई से अति अल्प होने के कारण इसे हम लगभग इकाई के बराबर मान सकते हैं। और लैंगम्यूर समतापी के समीकरण के अंदर या सूत्र के अंदर x बटा एम बराबर beta P upon one minus alpha P होता है। उसकी जगह अगर वन प्लस अल्फा पी के स्थान पर वन रख दिया जाए तो x बटा एम बराबर हो जाएगा बीटा इंटू पी। यह दिया गया समीकरण एक निम्न दाब पर फ्रेंडलिक समतापी के समान है, जिसमें पी की घातांक एक ली गई है। अति उच्च दाब की बात करें तो अल्फा पी का मान इकाई से बहुत अधिक होगा और ऐसी परिस्थिति के अंदर वन प्लस अल्फा पी का योग लगभग अल्फा पी के बराबर है और इसका मान लैंगम्यूर अधिशोषण समतापी के समीकरण छः में रख दिया जाए तो प्राप्त होता है x बटा एम बराबर beta P upon alpha P लिखा जाएगा और यहाँ पर पी पी कटने के बाद बीटा अपॉन अल्फा बचता है और बीटा अपॉन अल्फा के अंदर पी की घातांक हो जाएगी शून्य। अर्थात अति उच्च दाब पर फ्रेंडलिक समतापी में भी अधिशोषण की मात्रा x बटा एम पी पर निर्भर नहीं करती है। तो यहाँ पर भी हम ये सिद्ध कर सकते हैं, लैंगम्यूर द्वारा भी सिद्ध कर सकते हैं कि अति उच्च दाब पर अधिशोषण की मात्रा x बटा एम पी पर निर्भर नहीं करती है। और तीसरी परिस्थिति है जो माध्य दाब को दर्शाती है। माध्य दाब पर उपयुक्त समीकरण P की निश्चित घातांक के रूप में लिखी जाती है, जिसमें P की घातांक एक से शून्य तक घटती है, जिसे दर्शाने के लिए घातांक वन अपॉन एन लेते हैं, जो कि फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी में लिया गया है। और वन अपॉन एन में एन का मान एक से लेके अनंत या इन्फिनाइट तक होता है। अतः अधिशोषण की मात्रा x बटा एम बराबर के पी वन अपॉन के घातांक वन अपॉन एन। समीकरण तीन फ्रेंडलिक समतापी के तुल्य है, जिसमें k का मान दाब में परिवर्तन के साथ बदलता जाता है। अतः लैंगम्यूर व फ्रेंडलिक अधिशोषण समतापी लगभग समान है या एक दूसरे की पूरक हैं, केवल समझाने की या व्याख्या करने का तरीका अलग है। तो इस प्रकार से अधिशोषण और उससे संबंधित सभी प्रक्रियाएं यहाँ पर समाप्त हो जाती है। और इस पार्ट के अंदर हम प्रारंभिक क्वांटम मैकेनिक्स के न्यूमेरिकल भी कर चुके हैं और नेक्स्ट क्लास के अंदर हम यूनिट सेकंड प्रारंभ करेंगे, जो कि लगातार सेकंड, थर्ड और फोर्थ यूनिट एक दूसरे से जुड़ी भी हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है और कल से हम इसको प्रारंभ करेंगे।